हेलो फ्रेंड्स, मैं मोहन सुथार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel smart accounting RSNR में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करेंगे टैली में जो हम कंपनी क्रिएट करते हैं तो उस कंपनी पर हाई सिक्योरिटी या हम इसे एक एडवांस लेवल की सिक्योरिटी भी बोल सकते हैं, वो कैसे लगाई जाती है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो टैली सीख रहे स्टूडेंट्स या टैली सीख चुके स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल रहने वाली है। तो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को एक सेकंड भी स्किप किए बगैर लास्ट तक जरूर देखना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो ही आप इसे लाइक और शेयर करना, अदरवाइज आप इसे डिसलाइक भी कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, आपने बहुत बार ऐसा देखा होगा जब आप टैली ओपन करते हो और लिस्ट ऑफ कंपनी में जब अपनी कंपनी को सेलेक्ट करते हो तो कुछ इस तरीके का हमें शो होता है। तो कुछ एक कंपनियों के नाम हमें शो होते हैं, लेकिन कुछ हमें ये स्टार से शो होते हैं। इन स्टार्स का मतलब क्या होता है, केवल हमें यहाँ पे इसका कोड ही पता चल रहा है और इसका फाइनेंशियल ईयर भी हमें मालूम नहीं हो रहा है ये कौन से फाइनेंशियल ईयर का वर्क इसमें हुआ है और इस कंपनी का नाम क्या है। तो फ्रेंड्स, इसी को हम हाई लेवल की सिक्योरिटीज बोलते हैं और टैली की भाषा में इसे टैली वैलेट पासवर्ड भी बोल देते हैं। तो फ्रेंड्स, जब हम टैली में कंपनी क्रिएट करते हैं तो टैली वैलेट पासवर्ड हम कैसे लगा सकते हैं, और अगर हम कंपनी क्रिएट कर चुके हैं तो क्रिएट की हुई कंपनी के बीच में हम टैली वैलेट पासवर्ड कैसे लगाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये आज आपको मैं प्रैक्टिकल तरीके से बताऊंगा। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन का बटन भी जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से हम आपको प्रैक्टिकल रूप से अकाउंट्स और टैली का कंप्लीट कोर्स करवाएंगे। आप में फेसबुक पेज पे भी फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। फ्रेंड्स, हम नई कंपनी क्रिएट करने से पहले सेलेक्ट कंपनी में जाके और लिस्ट ऑफ कंपनी में ये चीज़ देखेंगे हमारी टोटल कंपनी अभी तक कितनी क्रिएट हो चुकी है। तो इसमें जो कंपनी है वो हमारी 3 कंपनी है वो नाम के साथ हमें शो हो रही है, और जो 4 कंपनी हमारी है वो स्टार के साथ शो हो रही है। और जो स्टार के साथ हमें जो कंपनी शो हो रही है उसमें केवल कोड ही उनका शो हो रहा है और उसका फाइनेंशियल ईयर भी हमें नहीं पता चल रहा है ये कौन से फाइनेंशियल ईयर का अकाउंटिंग वर्क इस कंपनी में हुआ है, और नहीं इस स्टार के पीछे कौन सी कंपनी क्रिएट की हुई है उसका भी पता हमें नहीं चल रहा है। तो फ्रेंड्स, ये टैली वैलेट पासवर्ड क्यों लगाया जाता है? ये इसलिए लगाया जाता है भी किसी एक अननोन पर्सन को ये ना पता चले भी अगर आपके सिस्टम में टैली है तो आप टैली में किस किस कंपनी का अकाउंटिंग वर्क मेंटेन करते हो। जब तक आपके टैली में और कंपनी में हाई सिक्योरिटीज पासवर्ड लगा होगा तब तक आप उस कंपनी का बैकअप भी नहीं ले सकते और इसे रिस्टोर भी नहीं कर सकते। तो फ्रेंड, इसीलिए ये टैली वैलेट का हाई सिक्योरिटी पासवर्ड लगाया जाता है ताकि किसी भी कोई अदर अननोन पर्सन इसको एक्सेस ना कर सके। तो फ्रेंड्स, ये लगता कैसे है हम इसे समझते हैं। तो सबसे पहले हम एक कंपनी को क्रिएट करना होगा। मैं एक डेमो के रूप में एक कंपनी क्रिएट कर लेता हूँ। मैं मान लीजिए मैंने स्मार्ट कंप्यूटर्स raisinghnagar के नाम से एक कंपनी क्रिएट करी है। और मैं इंटर प्रेस करते हुए कंट्री हमारी इंडिया रहेगा, स्टेट हमारा राजस्थान रहेगा, ये पिन कोड हमारा रहेगा। और आप जब भी ओरिजिनल कंपनी क्रिएट करते हो अकाउंटिंग पर्पज़ के लिए तो आपको ये कॉन्टैक्ट डिटेल वगैरह सारा डाटा आपको फिलअप करना कंपलसरी होता है। तो ये हमारा फाइनेंशियल ईयर रहेगा। और ये सिक्योरिटी कंट्रोल में टेली वैलिड पासवर्ड जो हमें शो हो रहा है, ये हाई सिक्योरिटी का पासवर्ड यहाँ पर लगता है। जब हम टेली वैलिड पासवर्ड लगाते हैं तो इसमें हमें यूज़र नेम नहीं पूछता, केवल हमें पासवर्ड ही पूछता है। मान लीजिए हमने इसका जो टेली वैलिड पासवर्ड हो 123 है और रिपीट पासवर्ड में भी 123 गया है। और उसके बाद में यूज सिक्योरिटी कंट्रोल, ये भी एक तरीके का प्रोटेक्शन यानी कि पासवर्ड ही लगता है इस पर भी। अगर हम लगाना चाहे तो इसको यस करेंगे तो नेम ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर यानी कि यूज़र नेम कौन रहेगा, तो यूज़र नेम हम टाइप कर देता हूँ स्मार्ट, और इसका पासवर्ड भी मैं 123 और रिपीट पासवर्ड में 123 दूंगा और मैं इसको इंटर प्रेस करते हुए एक्सेप्ट करूँगा। तो जैसे एक्सेप्ट करूँगा तो सबसे पहले टेली वैलिड पासवर्ड पूछेगा, तो इसको मैं 123 टाइप करूँगा और उसके बाद में स्मार्ट कंपनी का जो मैंने यूज़र नेम और पासवर्ड लगाया था वो भी मेरे को एक बार फिर से टाइप करना पड़ेगा, यानी कि ये डबल लेवल की लेयर होगी हमारी सिक्योरिटी की इस कंपनी पे। और जब हम वापस कंपनी इंफॉर्मेशन पे सिलेक्ट कंपनी पे एंटर करेंगे तो ये इस तरीके का एक जो कोड हमने क्रिएट किया था 7 नंबर। तो फ्रेंड्स अब हमें कैसे पता चलेगा भी हमारी जो कंपनी Smart computers raisinghnagar के नाम से जो हमने कंपनी क्रिएट करी थी उसका कोड क्या रहेगा। हालांकि अब हमें तो यहाँ पे केवल नाम तो शो नहीं हो रहा, कोड ही शो हो रहा है। अब हमें हमारा कोड याद रखना होगा भी हमारी जो कंपनी हमने क्रिएट करी है वो कौन सी क्रिएट की है। तो फ्रेंड्स वैसे जैसे जैसे हम टैली में कंपनी क्रिएट करते जाएंगे वैसे वैसे उसका कोड भी जनरेट होता जाएगा। हालांकि अब जैसे इसके अंदर 7 नंबर बिल्कुल लास्ट कोड है, तो इसका मतलब जो बिल्कुल लास्ट में जो कंपनी बनी है वो यही क्रिएट हुई है। और इस पर जब हम एक बार इंटर प्रेस करके देखेंगे तो सबसे पहले टेली वैलिड पासवर्ड हमें देना पड़ेगा 123, और उसके बाद में जो इसका सिक्योरिटी कंट्रोल जो नॉर्मल पासवर्ड हम देते हैं वो हम लगाना पड़ेगा स्मार्ट और 123। तो उसके बाद हम इस टैली में अकाउंटिंग वर्क शुरू कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही ज़्यादा हाई लेवल की सिक्योरिटी होती है कंपनीज पे, ताकि किसी कोई भी अननोन पर्सन इसको एक्सेस नहीं कर सके, इसका बैकअप भी नहीं ले सकता, वो बैकअप लेगा तो भी वो टेली वैलिड पासवर्ड मांगेगा। तो फ्रेंड्स ये था हमारा जब हम कंपनी क्रिएट करते हैं तो उस पर हाई सिक्योरिटी यानी कि टेली वैलिड पासवर्ड कैसे लगाते हैं। तो अब हम बात करेंगे जो हमारी कंपनी ऑलरेडी क्रिएट कर चुके हैं हम। मान लीजिए हमने Balaji enterprises company already create कर चुके हैं, लेकिन इस पर हमने कोई भी नॉर्मल सिक्योरिटीज पासवर्ड तो हमने लगा रखा है, लेकिन इस पर टेली वैलेट का पासवर्ड हमने नहीं लगाया। तो अगर वो टेली पासवर्ड अगर हम वैलेट का पासवर्ड अगर हमें लगाना पड़े तो हम कैसे लगाएंगे? तो सबसे पहले हम बालाजी इंटरप्राइजेज को ओपन करना पड़ेगा, इसका यूज़र नेम और पासवर्ड हमें लगा के इस कंपनी को सबसे पहले ओपन करना पड़ेगा। और उसके बाद में यहाँ पे एक ऑप्शन होता है Alt F3 का, जिसे हम कंपनी इंफॉर्मेशन भी बोल देते हैं।
चाहे तो आप इस पर क्लिक करके भी जा सकते हो या अपने कीबोर्ड से Alt+F3 भी बटन प्रेस कर सकते हो। और उसके बाद हमें जाना पड़ेगा चेंज टैली वैलेट में। ये फंक्शन हमें दिखता है चेंज टैली वैलेट। इस पर जब इंटर प्रेस करूँगा और नेम ऑफ कंपनी जो अभी सेलेक्ट हमने करी थी और न्यू पासवर्ड में हम टाइप करेंगे हमारा पासवर्ड। अब मैंने TRY का पासवर्ड टाइप कर दिया और रिपीट पासवर्ड में भी न्यू में TRY enter press करूँगा तो ये पूछेगा अभी आप चेंज करना चाहते हो, तो मैं इस पर यस करूँगा। और अब क्रिएट न्यू कंपनी, अब इसी कोड की एक नई कंपनी 1 3 टाइम 0 और 8 हमारी कंपनी अब नई क्रिएट हो चुकी है। तो वापस हम हमारी कंपनी इंफॉर्मेशन पे जाके देखते हैं सेलेक्ट कंपनी में, तो ये जो कोड है हमारा 008 का नया बन चुका है। और हमें बालाजी इंटरप्राइजेज भी यहाँ पे शो हो रहा है। अगर हम इसको चाहें भी बालाजी इंटरप्राइजेज को हम डिलीट कर दें, क्योंकि अब ये बालाजी इंटरप्राइजेज में जो भी हमने अकाउंटिंग वर्क किया है वो सारा इस कोड में ट्रांसफ़र हो चुका है। हम चाहें तो इस बालाजी इंटरप्राइजेज को हम डिलीट भी कर सकते हैं। तो डिलीट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तो सबसे पहले वापस बालाजी इंटरप्राइजेज कंपनी को ओपन करना पड़ेगा, इसका यूज़र आईडी और पासवर्ड लगा के। और उसके बाद सेम वही प्रोसेस हमें Alt F3 यानी कि कंपनी इंफॉर्मेशन पे वापस जाना पड़ेगा। और उसके बाद हम अल्टर के ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। ये जो अल्टर ऑप्शन हमें शो हो रहा है, तो मैं इस पर अल्टर बटन पे आके एंटर प्रेस करता हूँ। Balaji enterprises list of company में शो हो रही है और यहाँ पर आके इसको मैं Alt D यानी कि Alt+D, तो ये पूछेगा डिलीट भी आपको डिलीट करना है या नहीं करना है, तो मैं एंटर प्रेस करूँगा तो ये कंपनी डिलीट हो जाएगी। Are you sure? Yes. अब वापस हम सेलेक्ट कंपनी में जाके देखते हैं तो जो बालाजी एंटरप्राइजेज का नाम जो शो हो रहा था वो यहाँ से हट चुकी है वो कंपनी, क्योंकि वो कंपनी हमने डिलीट कर दी और उस कंपनी में जो भी रिकॉर्ड था वो इस कंपनी में आ चुका है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो कैसे लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर करना। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन का बटन भी ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आने वाली हमारी हर नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलता रहे। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।